नमस्ते, मैं अभिनय आकाश और प्रभासाक्षी के इस खास कार्यक्रम MRI में आपका स्वागत है। एक बार फिर से हम आपके सामने मोस्ट रिलायबल इंफॉर्मेशन यानी MRI के साथ मौजूद हैं। एक तस्वीर देखिए, इस तस्वीर में तीन लोग नजर आ रहे हैं, इंदिरा गांधी, कवि हृदयनाथ चट्टोपाध्याय और तीसरे शख्स हैं अंडरवर्ल्ड डॉन करीम लाला, जिसका नाम शिवसेना के संजय राउत ने इंदिरा गांधी के साथ लिया।
Haji Mastan जेव्हा मंत्रालयात जायचं तो अख्खं मंत्रालय त्याला घ्यायला खाली यायचं मी पाहिलेलं आहे. हे मी पाहिलेलं आहे. हा करीम लाला होता, त्याला भेटायला इंदिरा गांधी जायच्या.
इंदिरा और करीम लाला को लेकर शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत के बयान पर खूब बवाल मचा है। कांग्रेस ने इसे इंदिरा गांधी का अपमान बताया तो भाजपा ने सवाल उठाए कि आखिर अंडरवर्ल्ड डॉन करीम लाला और कांग्रेस के बीच क्या संबंध थे। हालात भांपकर संजय राउत ने माफी मांगने में ही भलाई समझी।
अगर किसी को लगता है कि मेरी उस बात से इंदिरा जी की प्रतिमा को ठेस पहुंची है या किसी की भावना को ठेस पहुंची है तो मैं मेरा वक्तव्य पीछे लेता हूं।
बहरहाल माया नगरी मुंबई और अंडरवर्ल्ड के बीच गहरा नाता रहा है। यहाँ करीम लाला से लेकर दाऊद इब्राहिम तक का सिक्का चला। यूं तो 70 के दशक में अंडरवर्ल्ड चर्चा में आया था, लेकिन 1993 में मुंबई में हुए बम धमाके के बाद से लेकर अब तक के दो दशक में अंडरवर्ल्ड का चेहरा काफी बदल गया। तो आइए आज मुंबई की उसी नगरी में आपको लिए चलते हैं जहां कभी दाऊद इब्राहिम और छोटा राजन का सिक्का हुआ करता था। कहा जाता है कि जिस वक्त अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम पैदा नहीं हुआ था, उस वक्त करीम लाला मुंबई पर राज करता था। पुलिस कांस्टेबल का बेटा दाऊद गैंगवार को देखते हुए बड़ा हुआ था। पिता के नाम का फायदा उठाते हुए दाऊद ने छोटी मोटी वसूली के रूप में अंडरवर्ल्ड की ओर कदम बढ़ाए। जल्द ही वह करीम लाला के गैंग से जुड़ गया। लाला के बड़े बेटे की मौत के बाद दाऊद इब्राहिम ने उसका धंधा संभाला और डी कंपनी नाम से अपनी नई गैंग बनाई। दाऊद इब्राहिम ने मुंबई अंडरवर्ल्ड का नया नक्शा भी खींचा था। वह अपने दुश्मनों को कभी नहीं छोड़ता था और अनबन होने पर अपने करीबी को मारने से भी नहीं चूकता था। कहा जाता है कि करीम ने दाऊद इब्राहिम को मुंबई की सड़कों पर गिरा गिरा कर पीटा था। यही नहीं, उसने 1981 में दाऊद के भाई शब्बीर को मरवा दिया था।
मुंबई पुलिस की फाइलों में एक और नाम तेजी से आगे बढ़ रहा था, वो जो कभी नाना तो कभी छोटा राजन के नाम से जाना जाता था। अपने अपराधों के बही खाते में सिनेमा टिकट ब्लैक करने का पहला वर्किंग एक्सपीरियंस छोटा राजन ने महज 10 साल की उम्र में ही दर्ज कर लिया था। 1960 में पैदा हुआ राजेंद्र सदाशिव निखलजे 1970 में हिंदुस्तान की आर्थिक राजधानी में टिकटें ब्लैक कर रहा था। इसी दौरान छोटा राजन की मुलाकात राजन नायर उर्फ अन्ना राजन से हुई। वह उसके गैंग में शामिल हो गया। राजेंद्र सदाशिव निखलजे को छोटा विशेषण बड़ा राजन अन्ना नहीं दिया। बड़ा राजन की मौत के बाद छोटा राजन ने पूरे गैंग की कमान संभाल ली। इसी दौरान अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से इसका संबंध बन गया। दोनों के साथ मिलकर मुंबई में वसूली, हत्या, तस्करी और फिल्म फाइनेंस का काम करने लगे। छोटा राजन का नाम अंडरवर्ल्ड में पहली बार तब सुनाई दिया जब उसने क्रिकेट स्टेडियम में गैंगस्टर अब्दुल कुंजू को मौत के घाट उतार दिया था। कुंजू ने छोटा राजन के सिपह सालार बड़ा राजन की हत्या की थी। छोटा राजन के कारनामे से दाऊद काफी प्रभावित था और उसने उसे अपने गैंग का हिस्सा बना लिया। एक समय ऐसा भी आया जब राजन को दाऊद का सबसे खास सिपह सालार माना जाने लगा, लेकिन 1988 खत्म होते होते उस दाऊद गैंग में एंट्री होती है शकील अहमद उर्फ छोटा शकील की। यह शख्स भी अपने करतूतों की वजह से दाऊद की गुड बुक्स में आ गया। अब दाऊद के पास छोटा शकील और छोटा राजन दो ऐसे मोहरे थे जिस पर वह दांव लगाता था। जल्द ही इन दोनों के बीच डॉन दाऊद के सामने बेस्ट साबित करने की होड़ लगने लगी। यहीं से राजन और दाऊद के बीच तलखी की नींव पड़ी थी। दाऊद इब्राहिम ने अंडरवर्ल्ड को मैच फिक्सिंग, बॉलीवुड उगाही, स्मगलिंग तथा रियल एस्टेट की दुनिया में स्थापित किया। उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में हुए सिलसिलेवार धमाके के बाद वह देश का सबसे बड़ा आतंकी तथा मोस्ट वांटेड अपराधी बन चुका था। सुरक्षा एजेंसियों का मानना है कि वह पाकिस्तान में रहकर अपने कारनामे को अंजाम दे रहा है। 1988 में वह दुबई चला गया। इसके बाद दाऊद और राजन मिलकर भारत ही नहीं पूरी दुनिया में गैर कानूनी काम करने लगे। मुंबई में उनकी तूती बोलने लगी, लेकिन इसी बीच कुछ ऐसा हुआ जिसने उनको अलग कर दिया। क्यों हुई दाऊद से दुश्मनी? तभी होता है कुछ ऐसा कि जिसने दाऊद और छोटा राजन के बीच की राहें जुदा होने की नींव रख दी। 26 जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे को गवली के गुर्गों ने दाऊद के जीजा इब्राहिम पारकर की हत्या कर दी। इब्राहिम पारकर दाऊद की बहन हसीना का शौहर था। इस घटना से दाऊद काफी दुखी था। उसके तुरंत बदला लेना चाहा। गैंग में नंबर दो होने की वजह से छोटा राजन की जिम्मेदारी थी कि वह अपने बॉस के जीजा के हत्यारों को सबक सिखाए। दाऊद पर किताब लिखने वाले वरिष्ठ पत्रकार हरि गोविंद विश्वकर्मा के मुताबिक छोटा राजन ने अपने आदमियों को कहा कि शूटर शैलेश हल्दनकर और विपिन शेरे को जल्द ठिकाना लगाया जाए। ये दोनों जेजे अस्पताल में जख्मी हालत में भर्ती थे।
छोटा राजन ने दाऊद को बताया कि वह पारकर भाई के हत्यारों का बदला लेने को तैयार है, लेकिन वे अस्पताल में संगीनों के साये में हैं, जिसे शूटर वहां पहुंच नहीं पा रहे। अस्पताल से बाहर निकलते ही उन्हें मौत दी जाएगी। इस मौके को भांप कर छोटा शकील दाऊद के पास गया और कहा कि छोटा राजन बदला लेने के लिए सीरियस नहीं है, इस बार उसे एक मौका दिया जाए। बहनोई की हत्या का बदला लेने के गुस्से में जल रहा दाऊद ने छोटा राजन से बिना पूछे ही कह दिया, गो अहेड। वो दिन था 12 नवंबर उन्नीस सौ बिरानवे का। 24 खतरनाक शूटर मुंबई के जेजे अस्पताल में पूरी सुरक्षा व्यवस्था को भेद कर अंदर दाखिल होते हैं और शैलेश हल्दनकर को भून कर रख दिया। इस हमले में 500 राउंड गोलियां चली और दो पुलिस वाले शहीद हो गए। इस घटना के बाद छोटा राजन बैकफुट पर था, वह चुप रह गया। ये एक ऐसा कांड था जिसने छोटा राजन को हिलाकर रख दिया। छोटा राजन समझ गया कि दाऊद के रास्ते अलग होते जा रहे हैं। बाबरी कांड के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई बम ब्लास्ट ने राजन को दहला दिया। जब उसे पता चला कि इस कांड में दाऊद का हाथ है तो वह उसका दुश्मन बन बैठा। उसने खुद को दाऊद से अलग करके नया गैंग बना लिया। दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन बन बैठे। राजन ने खुद को दाऊद से अलग कर लिया और देशभक्त डॉन होने की डींगे भरने लगा। इस दौरान दोनों एक दूसरे को मारने का प्लान बनाते रहे। दाऊद ने छोटा राजन पर कई बार जानलेवा हमला करवाया, लेकिन वह बचता रहा। राजन पर हमले की बड़ी साजिश दुबई में दाऊद के खास शूटर शरद शेट्टी के घर में रची गई। साल 2000 में पिज्जा डिलीवरी बॉय बनकर आए दाऊद के लोगों ने बैंकॉक के एक होटल में राजन पर हमला कर दिया। छोटा राजन पर कई राउंड फायरिंग की गई, लेकिन वह वहां से बचकर भाग निकला। कहा जाता है कि छोटा राजन को बचाने में भारतीय सुरक्षा एजेंसियों का भी हाथ था। हालांकि खुद राजन इस बात से इनकार करता है। बैंकॉक में हुए हमले का उसने बदला लिया। इसका हवाला कारोबार संभालने वाले उसके भाई रवि और विमल ने 2003 में दुबई के एक क्लब में छोटा शकील के खास शरद शेट्टी की हत्या कर दी। छोटा राजन को 25 अक्टूबर 2015 को इंडोनेशिया के बाली शहर से गिरफ्तार किया गया था। पटियाला हाउस कोर्ट की विशेष अदालत ने अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन को 7 साल की सजा सुनाई है। लेकिन आज से करीब 15 साल पहले दाऊद इब्राहिम की कहानी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाती। 23 जुलाई 2005 ये वो तारीख थी जो दाऊद की मौत के लिए तय की गई थी। ये वो तारीख थी जब दाऊद की बेटी का वलीमा यानी रिसेप्शन था। दाऊद को दुबई के उसी होटल में मारा जाना था जहां रिसेप्शन था। लेकिन भारतीय खुफिया एजेंसी का ये पूरा ऑपरेशन मुंबई पुलिस की एक जरा सी गलती ने नाकाम बना दिया। ये खुलासा आर के सिंह ने किया जो उस वक्त देश के गृह सचिव थे।
दाऊद की बेटी मारूख शेख का निकाह पाकिस्तान के क्रिकेटर जावेद मियांदाद के बेटे जुनैद से मक्का में हुआ था। निकाह की खबर बेहद गोपनीय रखी गई थी, बस गिनती के लोगों को इसकी खबर थी। उन्नीस सौ तिरानवे के सीरियल ब्लास्ट के बाद दाऊद लगातार दुबई और पाकिस्तान के बीच ही घूम रहा था, लेकिन 2000 के मध्य में संयुक्त राष्ट्र ने जैसे ही दाऊद को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित किया, पाकिस्तान पर चौतरफा दबाव पड़ने लगा। इसी के बाद से दाऊद के मूवमेंट को लेकर बेहद गोपनीयता बढ़ती जाने लगी थी। मक्का में दाऊद की बेटी के निकाह की खबर दिल्ली तक पहुंच गई थी। सारी एजेंसियों के कान खड़े हो गए। मौजूदा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार तब बस पांच महीने पहले ही जनवरी 2004 में आईबी यानी खुफिया ब्यूरो के निदेशक पद से रिटायर हुए थे। निकाह के बाद दावत वलीमा यानी रिसेप्शन की बारी थी। मियांदाद और दाऊद रिसेप्शन कराची में ही करना चाहते थे, पर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियों ने इसकी मंजूरी नहीं दी। लिहाजा यह तय हुआ कि दुबई के होटल ग्रैंड हयात में रिसेप्शन 23 जुलाई को होगा। इस बात की खबर पहली बार भारतीय एजेंसियों को लगी कि दाऊद किस तारीख को किस दिन कितने बजे कहां होगा। आईबी को पता था कि दाऊद को मारने का इससे बेहतर अवसर नहीं मिलेगा। इसी के बाद ऑपरेशन दाऊद पर भारत सरकार द्वारा छोटा राजन गैंग के गुर्गों को महाराष्ट्र के बाहर किसी खुफिया जगह पर ट्रेनिंग दी जा रही थी। तभी मुंबई पुलिस के अधिकारी ट्रेनिंग स्पॉट पर अरेस्ट वारंट के साथ आए थे और यह खुफिया ऑपरेशन अपने अंजाम तक नहीं पहुंच सका था। मुंबई पुलिस के ये अधिकारी दाऊद के साथ संपर्क में थे और इस तरह दाऊद को मारने का मिशन फेल हो गया। एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में देश के पूर्व गृह सचिव और बीजेपी नेता आर के सिंह ने इसका खुलासा किया था। भारत के मोस्ट वांटेड आतंकी दाऊद इब्राहिम के बारे में कभी खबर आती है कि वो पाकिस्तान में है तो कभी कहीं। साथ ही ये भी कहा जाता है कि उसकी हालत गंभीर है। कुछ मीडिया खबरों के मुताबिक करीब दाऊद को कराची के कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। ब्रेन सर्जरी के बाद उसे वेंटिलेटर पर रखा गया है। कुछ खबरों में बताया गया कि उसकी मौत हो चुकी है। सारी खबरें अपुष्ट सूत्रों के हवाले से आई, लेकिन वास्तविकता यही है कि हजारों मासूमों का कातिल और मोस्ट वांटेड अपराधी दाऊद आज भी भारत की पहुंच से दूर है। तो आज हमने माया नगरी मुंबई और अंडरवर्ल्ड के बीच गहरे कनेक्शन और दाऊद इब्राहिम और छोटा राजन की दुश्मनी का पूरा विश्लेषण किया। कल फिर रिलायबल यानी विश्वसनीय जानकारी और तथ्यों के साथ किसी बड़ी खबर का MRI स्कैन करेंगे। आज के लिए दें इजाजत और ऐसी ही रिपोर्ट्स को देखने के लिए प्रभासाक्षी के साथ लगातार बने रहें। वीडियो को देखने के लिए फेसबुक और ट्विटर पर हमें फॉलो करें और यूट्यूब पर प्रभासाक्षी को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं।